इबरानियों के नाम पत्री तीसरा अध्याय हर एक घर का कोई न कोई बनाने वाला होता है पर जिसने सब कुछ बनाया वह परमेश्वर है मूसा तो उसके सारे घर में सेबक की नाई विश्वास योगि रहा कि जिन बातों का वरनन होने वाला था उनकी गवाही दे पर मसी पुत्र की नाई उसके घर का अधिकारी है और उसका घर हम है यदि हम साहस पर और अपनी आशा के घमन पर अंत तक द्रड़ता से स्थिर रहें सो जैसा पवित रात्मा कहता है कि यदि आज तुम उसका शब्द सुनो तो अपने मन को कठोर न करो जैसा कि क्रोध दिलाने के समय और परिक्षा के दिन जंगल में किया था जहां तुम्हारे बाप दादों ने मुझे जाच कर परखा और चालीस वर्ष तक मेरे काम देखे इस कारण मैं उस समय के लोगों से रूठा रहा और कहा कि इनके मन सदा भटकते रहते हैं और इन्होंने मेरे मारगों को नहीं पहिचाना तब मैंने क्रोध में आकर शपत खाई कि वे मेरे विश्राम में प्रवेश करने न पाएंगे हे भाईयों चौकस रहो कि तुम में ऐसा बुरा और अविश्वासी न मन हो जो जीवते परमेश्वर से दूर हट जाए बरन जिस दिन तक आज का दिन कहा जाता है हर दिन एक दूसरे को समझाते रहो ऐसा न हो कि तुम में से कोई जन पाप के छल में आकर कठोर हो जाए क्योंकि हम मसी के भागी हुए हैं यदि हम अपने प्रथम भरोसे पर अंत तक दड़ता से स्थिर रहें जैसा कहा जाता है कि यदि आज तुम उसका शब्द सुनो तो अपने मनों को कठोर ना करो जैसा की क्रोध दिलाने के समय किया था भला किन लोगोंने सुनकर क्रोध दिलाया क्या उन सबने नहीं जो मूसा के द्वारा मिसर से निकले थे और वे चालिस वर्ष तक किन लोगों से रूठा रहा क्या उनहीं से नहीं जिन्होंने पाप किया और उनकी लोथे जंगल में पड़ी रही और उसने किन से शपत कि तुम मेरे विश्राम में प्रवेश करने न पाओगे, केवल उनसे जिनोंने आग्या न मानी, सु हम देखते हैं कि वे अविश्वास के कारण प्रवेश न कर सके।